स्वागत है आप सबका, मैं हूं बिपिन सिंह और आप देख रहे हैं TheFilm. इस video में हम बात करने वाले हैं कि मराठी और हिंदी में आई फिल्म जिसका नाम है dharmaveer 2, box office collection कितना हुआ है डे वन डे टू और आज के दिन कितना कलेक्शन होने वाला है। आज संडे है और इसका बजट कितना रहा है, क्या यह फिल्म हिट होने वाली है या पूरी तरह से FLOP होने वाली है। हालांकि जब यह फिल्म रिलीज हो रही थी, तैयारी में थी, तब यह फिल्म काफ़ी कंट्रोवर्सी में रही है। कुछ लोग इसको प्रोपेगेंडा बता रहे थे तो कुछ लोग बता रहे थे नहीं हिंदुत्व के ऊपर है, कुछ अच्छी बातें इसमें होगी। यानी रिलीज के बाद भी यह चल रहा है ऐसे ही कि कुछ लोगों को प्रोपेगेंडा लग रहा है और कुछ लोगों को यह फिल्म बहुत अच्छी लग रही है, यानी मिक्स रिव्यू आए हैं। लेकिन अगर मैं वही बोलूँ कि अगर इसका डे वन कलेक्शन कितना रहा है मराठी में, तो मराठी में इसका डे वन कलेक्शन रहा है वन करोड़ सेवेंटी फोर लाख रुपए और डे टू में इसका मराठी में कलेक्शन रहा है टू करोड़ थर्टी लाख रुपए। यानी डे वन और डे टू को मिला दिया मिला दिया जाए तो इसका Box Office Collection जो मराठी में हो रहा है वो हो रहा है लगभग चार करोड़ के आसपास हो रहा है। अगर हम वही बात करें हिंदी को लेकर तो हिंदी में इसका Box Office Collection कुछ हुआ ही नहीं है, मुश्किल से पाँच से दस हज़ार रुपये शायद हुए हैं। वो भी इसलिए क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि महाराष्ट्र के बाहर इन्होंने इस फिल्म को रिलीज किया है या फिर सिनेमा मिला है। हिंदी में ज़्यादा थिएटर मिले भी नहीं हैं और हिंदी ऑडियंस शायद पता नहीं ये फिल्म को देखी है भी है या नहीं देखी है। दूसरी बात करें कि आज संडे है तो संडे के दिन क्या कुछ हो सकता है, संडे के दिन कितना Box Office Collection हो सकता है, हम इस, इसका चर्चा लास्ट में करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि सिनेमा ऑक्यूपेंसी कितना रहा है, फिर बजट पे बात करेंगे। सिनेमा ऑक्यूपेंसी एवरेज रहा है, अगर थाने के एरिया में देखा जाए तो 41% एवरेज रहा है डे टू के दिन। वहीं अगर हम मुंबई एरिया की बात करें तो मुंबई में 45% रहा है सिनेमा ऑक्यूपेंसी। पुणे में अगर हम देखें तो पुणे में 37% इसका सिनेमा ऑक्यूपेंसी रहा है। और वहीं हम फिर नागपुर में देखें तो नागपुर में इसका सिनेमा ऑक्यूपेंसी थोड़ा कम रहा है, लगभग 23% के आसपास रहा है। औरंगाबाद की बात करें तो औरंगाबाद में 30 के आसपास इसका सिनेमा ऑक्यूपेंसी गया है, गया है। यानी ओवरऑल बात कर रहे हैं, morning show, afternoon show, evening show और नाइट शो मिलाकर मैं बोल रहा हूँ, एवरेज बोल रहा हूँ कि सभी की बात एवरेज हो रही है, तो लगभग 30 के आसपास गया है। वहीं अगर कोल्हापुर को लेकर बात करें तो कोल्हापुर में इसका सिनेमा ऑक्यूपेंसी रहा है 34% के आसपास रहा है। अगर वहीं मैं बात करूं नासिक को लेकर तो नासिक में इसका सिनेमा ऑक्यूपेंसी रहा है 58%, यानी नासिक में चारों शो को मिला दिया जाए, मॉर्निंग, आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट, तो 58% एवरेज रहा है इसका। तो नासिक में सबसे ज़्यादा नासिक में इस फिल्म को लोग देखने गए हैं। इस फिल्म का जो बजट है एट करोड़ रुपया है। अगर डे वन और डे टू को देखें तो फोर करोड़ रुपए का Box Office Collection हो गया है, यानी बजट की आधी कमाई हो गई है। अगर हम वही बात करें आज संडे है तो संडे के दिन कहा जा रहा है 3.5 करोड़ के आसपास इसकी Box Office Collection होने वाली है। यानी तीन दिन का इसका Box Office Collection देखें तो आज यह Box Office Collection सेवन प्लस में चला जाएगा और यह फिल्म हिट के कगार पे जा रही है, यानी सिनेमा घर में लोग इस फिल्म को देखने जा रहे हैं। आपने यह फिल्म देखा या नहीं देखा एक कमेंट करके जरूर बताइएगा और फिल्म आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा।